नमस्कार, मुर्शिदाबाद में हैं हम, मुर्शिदाबाद के दमकल विधानसभा में हैं और यहाँ पर हमारे साथ बीजेपी की प्रत्याशी हैं, उनसे बात करेंगे, समझेंगे। मुर्शिदाबाद जो इलाका है वो काफ़ी चर्चा में रहता है, उसके पीछे की अपनी वजह है, चूँकि इलाका जो है वो बांग्लादेश से अपनी सीमा साझा करता है, साथ ही यहाँ कई तरह की और भी समस्याएं और जो लगातार यहाँ पर धांधली की बात जो मुर्शिदाबाद के अंदर लगातार होती रही है, जो आप देखते हैं अलग-अलग चैनलों के माध्यम से, वो उसको लेकर बहुत ज़्यादा चर्चा हो। तो यहाँ बीजेपी इस बार जो है वो काफ़ी दम लगा रही है और बीजेपी को लेकर जो है जो एक इमेज पोर्ट्रे किया जाता है वो मुर्शिदाबाद में आके वो बीजेपी की इमेज भी ब्रेक हो रही है कहीं ना कहीं, क्योंकि बीजेपी ने जो समीकरण है और उसके हिसाब से लगातार वो अपने हिसाब से वो अपने कैंडिडेट्स उतार रही है। मुर्शिदाबाद में बीजेपी ने पांच मुसलमान उम्मीदवार उतारे हैं। अब ये जो इस तरह का कैंडिडेट देना जो है वो भी जो कहीं ना कहीं टीएमसी और तमाम दलों के लिए परेशानी का कारण यहाँ पर बन गया है, क्योंकि किसी ने ये नहीं सोचा था कि बीजेपी इस तरह से उम्मीदवार इन इलाकों में उतारने जा रही है। हमारे साथ दमकल विधानसभा की बीजेपी प्रत्याशी हैं, उनसे बात करते हैं, जरा समझते हैं कि आ, क्या कुछ वो करने जा रही हैं इस विधानसभा के लिए। सबसे पहले आप बता दीजिए कि आप इस चुनाव में मैदान में हैं, जनता से क्या वादे कर रही हैं आप, क्या भरोसा दिला रही हैं जनता को?
अस्सलाम वालेकुम एंड नमस्कार to all of my friends. मैं डोमकल 75 का कैंडिडेट रूबिया और बियामा मंडल मेरा नेम। मैं यहाँ यहाँ पे आ, पहले मैं शुक्र करना चाहती हूँ हमारा पार्टी को जो मुझे चुना यहाँ पे, वो मैं थैंक्सफुल हूँ उन लोगों के पास कि मुझे यहाँ पे भेजा है प्रतिनिधि बना के।
हम्म।
डोमकल में जब आ, देख रहे हो बहुत सारा प्रॉब्लम है, अनएम्प्लॉय ज़्यादा है।
हम्म।
यहाँ का मैक्सिमम लोग जाती है बाहर काम करने के लिए, दैट मीन्स बंगाली में बोलती है পরিযায়ী শ্রমিক।
हम्म, हम्म, हम्म।
তো পরিযায়ী শ্রমিকরা এরা হচ্ছে এত পরিমাণে আনএমপ্লয়ি, এখানে there is no big industry, big industry small industry भी नहीं है यहाँ पे, और यूनिवर्सिटी भी नहीं है।
हम्म।
तो जो लोग पढ़ाई नहीं करेगा तो वो कैसे उनको जॉब मिलेगा।
हम्म।
एजुकेशन में they are very much poor, ये लोग बहुत पुअर है, एजुकेशन ज़्यादा नहीं है, यूनिवर्सिटी भी नहीं है।
हम्म।
और आ, सबसे बड़ा बात है यहाँ का जो आदमी आ, कम आ, लेखा पढ़ा कम जानती है, इसलिए इन लोगों को बाहर जाना पड़ता है एटी परसेंट, तो इसका फैमिली भी इनसिक्योर होती है।
हम्म। अच्छा, आपका वैसे हम अब, अब बात आप करिएगा आगे। आ, इस इलाके में जैसे मैं घूम रहा था तो मुझे कोई बड़ा अस्पताल भी नहीं दिखा, मतलब
कोई super speciality multi super speciality hospital भी नहीं है यहाँ से, बहुत दूर और तीन आ, जाना पड़ता है, एक हॉस्पिटल है और उससे ज़्यादा हॉस्पिटल भी नहीं है। और यह बहरमपुर यहाँ से बहुत दूर भी है और रास्ता भी अच्छा नहीं है, ठीक ठाक रास्ता भी नहीं है, तो जनगण को यहाँ पे बहुत दिक्कत मिलता है।
हम्म। हाँ। अच्छा, तो इन सब समस्याओं पर आप काम करिएगा अगर आपको जन
ऑफकोर्स ऑफकोर्स यहाँ पे यूनिवर्सिटी बनाने के लिए तो मैं डेफिनेटली कोशिश करूँगी, बड़ा हॉस्पिटल भी बनाने को भी मैं बोलूँगी सेंट्रल को, और रास्ता जनगण का सुविधा जो जो सुविधा मिलना चाहिए मैं उसके लिए लड़ूंगी।
हम्म। हाँ। हम्म, अच्छा अच्छा, तो ये- अब अ, दूसरा सवाल मेरा ये है आपसे कि अ, अब, अब अ, बतौर मुसलमान आप अगर देखती हैं इस इलाके को, बीजेपी पार्टी बतौर पार्टी आपको कैसी लगती है? आपको बीजेपी पर भरोसा क्यों है? आपने टीएमसी क्यों नहीं चुना? आपने अ, दूसरे दल क्यों नहीं चुने?
देखिए, first of all, though by born I am Indian, I have a right to choice any legal political party according to Indian constitution.
hmm.
Why not BJP? BJP एक नेशनल पार्टी है और दुनिया के सबसे बड़ा पॉलिटिकल पार्टी है, तो मैं प्राउड फील करती हूँ इस दल को मेरा जगह मिला है।
हम्म।
अब देखिए, बीजेपी में सबका साथ सबका विकास और सबका विश्वास अर्जन कर लिया है हमारा प्रधानमंत्री, और मेरा आत्मविश्वास है वो जो टीएमसी है सिर्फ और सिर्फ मुस्लिम लोगों को कन्वर्ट करना चाहती है उसके वोट के लिए, उन उन लोगों को ভুল বোঝাচ্ছে ওরা, ভীষণভাবে ভুল বোঝাচ্ছে যে বিজেপি সাম্প্রদায়িক দল।
हम्म। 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 हम्म।
বিজেপি যদি সাম্প্রদায়িক দল হতো তাহলে আজকে শাহনাজ কবির, শাহনাজ হুসাইন, নাজমা হেপতুল্লাহ এদের মতন ফিগার ভারতবর্ষে আসতো না, আসতো না।
हाँ।
মাহফুজা খাতুন, রুবিয়া পারভিন, মাসোয়ারা তাদেরও কোনো স্থান হতো না।
हम्म। हम्म।
বিজেপি প্রত্যেকটা জাতিকে, প্রত্যেকটা ধর্মকে সম্মান করে এবং সেই সম্মানার্থেই আমাদের মুসলমান कैंडिडेट भी चुना है इन लोगों ने।
अच्छा, ये बताइए जैसे कि अमित शाह को आप अ, सुनती होंगी या प्रधानमंत्री मोदी को सुनती होंगी, अ, उनकी बातों से आपको कितना लग रहा है कि अ, वाकई में जो केंद्र की सरकार है अगर उसका यहाँ पर भी सरकार बनता है बंगाल, पश्चिम बंगाल के अंदर, तो आपका इलाका बदलेगा?
हमारा फुल कॉन्फिडेंस है उन लोगों के पर, अमित शाह जी और नरेंद्र मोदी पर हमारा विश्वास है।
हम्म। हम्म।
वो लोग इतना दिन से जो काम किया है, आ, मैं उम्मीद रखती हूँ यहाँ भी काम होगा और यहाँ पे भी उन्नयन होगा।
हम्म। हम्म। अच्छा अच्छा, एक और बात मैं आपसे चूंकि पूछ लेता हूँ, अ, आप इलाके में प्रचार के लिए जा रही होंगी, लोगों का सवालों का सामना भी आपको क- करना पड़ता होगा क्योंकि लोग अलग अलग किस्म के लोग अलग अलग सवाल आपसे करते होंगे। अ, क्या आपसे लोग सी ए एन आर सी जैसे भी मुद्दों पर आपसे लोग बात करते हैं, सवाल पूछ?
अभी अभी तक तो सी ए और एनआरसी के बारे में कोई मुझे क्वेश्चन नहीं किया, आ, क्योंकि ये लोग ऑलरेडी जान चुका है सी ए और एनआरसी हमारे लिए कोई ক্ষতিকারক नहीं है।
हाँ। हम्म। अच्छा अच्छा, दीदी तो अ, कह रही हैं कि मतलब कि ओ, ओ, उनके पार्टी की तरफ से मैसेज भी जा रहा है कि अ, वैसे इलाकों में जहां मुसलमानों की तादाद अच्छी है, जो वहां रह रहे हैं इलाकों में, वो कह रहे हैं कि आपको बाहर निकालने की प्लानिंग है और इस तरह की बातें उन।
দেখুন, দিদির যা agenda আছে, একখানা মাথায় ওই হেজাব পরে আর ওড়না লাগিয়ে যখন মানুষের মধ্যে নামাজ পড়তে চলে যাচ্ছে, আমাদের মুসলিমরা, আমরাও আজও পর্যন্ত মেয়েরা কখনো ছেলেদের মধ্যে নামাজের কাতারে দাঁড়াইনি, আমরা দাঁড়াতে পারি না।
हम्म। हम्म। हम्म।
সেখানে উনি শুধুমাত্র ভোট ব্যাংক বাড়ানোর জন্য একটা নাটক করছে এবং এই সিম্প্যাথিটা জাগানোর চেষ্টা করছে যে আমি তোমাদের সাপোর্টে আছি আর বিজেপি তোমাদের বিরুদ্ধে আছে। কিন্তু এটা যে ভুল তার প্রমাণ হচ্ছে আজকে ভারতবর্ষ থেকে শুরু করে পশ্চিমবঙ্গে লক্ষ লক্ষ মানুষ বিজেপির হচ্ছে ওরা ভোটার হয়ে গেছে এবং বিজেপিতে তারা দলে দলে যোগদান করছে।
हम्म।
আমি যখন থেকে ডোমকলে এসেছি তখন থেকে রেগুলার একশো দেড়শো করে মুসলিম মাইনরিটি তারা আমাদের দলে জয়েন করছে।
हम्म। अच्छा, बहुत शुक्रिया इस बातचीत के लिए आपका।
Thank you.
तो आपने सुना, अ, अ, ये बता रही हैं कि किस तरीके से अ, जो भ्रम फैलाने की कोशिश हो रही है उसको, उसका भी इन लोगों ने काट निकाला है। और साथ ही अ, ये, ये भी बता रही थी कि अ, किस तरीके से लगातार अ, अ, माइनॉरिटी के भी लोग लगातार अ, बड़ी संख्या में इस इलाके में इनके साथ जुड़ते चले जा रहे हैं। और अ, जिस तरीके से ये अपनी बात रख रही हैं उससे कहीं ना कहीं हमें भी ये लगता है कि अ, बहुत सारे भ्रम जो हैं वो टूटते अ, आपको अ, दिखाई देंगे आने वाले वक्त में, जब आप ऐसे ही लोगों की आवाज़ जब आप और मजबूती से आप सुनेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।